Pre-algebra क्या होता है? जब भी आपने algebra पढ़ना होता है, जो हमारे पिछले लेक्चर का मेन मुद्दा था या टॉपिक था हमारा, तो आपको कुछ टर्मिनोलॉजीज़, कुछ फ्रैक्शनेशन, कुछ ख़ास तौर पे की टर्म्स, कुछ आपको मैथमेटिकल इक्वेशंस को रिजॉल्व करना है, arithmetic operators and there are some other tools जो आपको आने चाहिए, ख़ास तौर पे मैथमेटिकल ऑपरेशंस जो हैं वो कौन कौन से ऑपरेशंस हैं और किस तरीके से वो हमें हेल्प आउट करते हैं टू लर्न pre-algebra या algebra से भी पहले जो चीज़ें आती हैं। तो आज इस पूरे लेक्चर के अंदर हम वही देखने वाले हैं। मैं सबसे पहले आपके सामने अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ एंड अगर आप स्क्रीन पे गौर करें तो यहाँ पे आपके पास अगर आप codanics लिखें गूगल के अंदर तो यहाँ पे आपके पास होम पे आप जाएंगे codanics के ऊपर, और होम पे जाने के बाद आप ब्लॉग्स में जाएंगे और ब्लॉग्स में जाने के बाद आप जो है वो फर्स्ट ब्लॉग जो हमारा है उसके ऊपर जाएंगे, जिसका लिंक जो है मैं अभी आपको कमेंट सेक्शन के अंदर भी दे देता हूँ और मैंने पहले भी दिया हुआ है। The name is the ultimate zero to hero guide to pre algebra. अब zero to hero ultimate guide क्यों बनाई गई है? इस एक ब्लॉग के ऊपर अच्छा खासा टाइम मैंने लगाया है सिर्फ इस वजह से ताकि आप pre-algebra को अच्छे तरीके से समझ सकें। मैंने इसी का लिंक जो है वो कमेंट सेक्शन में पेस्ट कर दिया हुआ है, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं और मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर भी इसका लिंक जो है वो पेस्ट कर देता हूँ इस एक ब्लॉग का। Let me see just a minute, yes, तो ये जो लिंक है इसका आपको पता भी लग गया होगा कहाँ से मिलेगा। तो यहाँ पे the ultimate zero to hero guide to pre algebra, इसको आज हम देखने वाले हैं और यहीं पे सारे के सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे अगर आप अपनी मर्जी से लिखना चाहें, it's up to you. So start करते हैं। अगर आप गौर करें तो सी इस एक डिज़ाइन के अंदर you can see कि आप ज़ीरो से हीरो की तरफ जाएंगे, यानी कि algebra को सीखने के लिए आपको pre-algebra को सीखना पड़ता है और pre-algebra क्या है इसके बारे में हम पहले रीड आउट करते हैं। इस पूरे ब्लॉग के अंदर कौन कौन सी चीज़ें बताई जाएंगी, यहाँ पे बताया गया है कि आप algebra के ऊपर जब आते हैं, algebra को स्टडी करते हैं, then at that time you have to really be a master in pre algebra. और ये एक जो गाइड है पूरी, ये एक पेज जो है, ये Article जो है, ये आपको हेल्प करेगा, ठीक है। इसमें होता क्या है कि ये बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ mathematics जो है वो आप मास्टर कर सकते हैं यूजिंग दिस गाइड। और अगर आप स्टूडेंट हैं, एजुकेटर हैं, लाइफ लॉन्ग लर्निंग है, data scientist हैं या कुछ भी बनने जा रहे हैं जहां पे pre-algebra की ज़रूरत है, तो ये एक गाइड आपको हेल्प करेगी। अब आपको मैथमेटिक के साथ अगर प्यार है तो algebra, कैलकुलस और बहुत ज़्यादा और भी चीज़ें जो हैं हम आहिस्ता आहिस्ता आपको सिखाने वाले हैं। लेकिन इसके अंदर अगर गौर करें तो हमने हर चैप्टर के अंदर एक स्पेसिफिक टॉपिक को समाया है और अगर आप यहाँ पे आएँ तो चैप्टर नंबर वन से लेके हमने चैप्टर नंबर नाइन तक, यानी कि।
इस codanics के प्लेटफॉर्म पे you can find chapter number 9 here, जिसके अंदर हर चैप्टर वाइज एक एक चीज़ को हमने सॉर्ट आउट किया हुआ है। And then at the end आप चैप्टर नंबर 10 देखते हैं, जिसका बेसिक आपको असाइनमेंट्स और, अ, क्वेश्चंस दिए गए हैं हर चैप्टर से रिलेटेड। अगर आप इस पे आज के लेक्चर के दौरान थोड़ा टाइम स्पेंड कर लेते हैं, बिलीव मी, जो आपने फोर्थ स्टैंडर्ड में mathematics को मिस किया था या आपने pre-algebra को मिस किया है, कभी भी लाइफ के अंदर आपने नहीं सीखी, आप यहीं से स्टार्ट करके आप pre-algebra सीख सकते हैं, जिससे आपका algebra अच्छा हो जाएगा और algebra के आगे लीनियर algebra अच्छी हो जाएगी, जिसको मशीन लर्निंग और mathematics इन data science के यूज़ के तौर पे आप यूटिलाइज कर सकते हैं। तो ये एक जो गाइड है ये बहुत असेंशियल होने वाली है। अब आप में से कितने लोगों ने इसको पढ़ा है प्लीज़ चैट में मुझे बताइएगा, क्योंकि इसका लिंक मैंने ऑलरेडी भी आपको दे दिया हुआ था। नहीं पढ़ा तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन मैंने आपको बता दिया, अब हम देखते हैं कि इसके अंदर है क्या। सबसे पहले अगर आप कंटेंट्स पे नज़र दौड़ाएं तो आपको सबसे पहले इंट्रोडक्शन मिलेगा जो हमने पहले देख लिया। फिर चैप्टर 1 हमारा आ जाता है। चैप्टर 1 क्या कहता है कि बेसिक्स ऑफ pre-algebra कौन-कौन सी होती हैं, ठीक है, understanding the basics of pre algebra, जिसमें नंबर्स एंड ऑपरेशंस हैं एंड then की टर्म्स आ जाती हैं, ठीक है। तो चैप्टर 1 के अंदर हम देखेंगे numbers and operation and key terms. Chapter 2 के अंदर हम क्या देखने वाले हैं, the world of fractions and decimals. Decimals और फ्रैक्शंस क्या होती हैं, फिर एक फ्रैक्शन को सिंप्लीफाई कैसे किया जाता है, फिर हम देखते हैं कॉमन डिनोमिनेटर इन algebra क्या होता है, एडिंग एंड सब्ट्रैक्टिंग फ्रैक्शन को हम कैसे देखते हैं, एलसीएम, एलसीएम का भी मेथड है, there are many other methods, methods. Multiply कैसे करते हैं, डिवाइड कैसे करते हैं फ्रैक्शंस को, और, अ, mixed number and improper fractions in algebra को हम कैसे डील करते हैं। तो स-, पहले हम 3.1 के अंदर देखेंगे fractions and then decimals. Decimals वही जो इशारिया जिसे हम बोलते हैं वो कब आता है, तो फ्रैक्शंस को डेसिमल्स के अंदर भी हम कन्वर्ट सक-, कर सकते हैं, ऐड भी करते हैं, मल्टीप्लाई भी करते हैं, डिवाइड भी करते हैं और राउंड अप भी करते हैं। आपको पता होगा कि राउंड अप जो है वो डिफरेंट किस्म के तरीके से हम mathematics के अंदर करते हैं। फिर डेसिमल प्लेसेस का हम ख्याल रखते हैं कि कौन सी डेसिमल प्लेसेस कहाँ पे आती हैं और सिग्निफिकेंट फिगर्स कौन-कौन सी होती हैं। And then in chapter number 3 we will see the ratio of, uh, the power of ratios. Ratios क्या होती हैं और प्रोपोर्शंस क्या होती हैं algebra में। रेशियोज और प्रोपोर्शन को यहाँ पे फिर सेपरेट किया गया। चैप्टर नंबर 4 में आपको परसेंटेज की आर्ट सिखाई जाएगी कि किस तरीके से आप परसेंटेजेस को अंडरस्टैंड कर सकते हैं और कौन से रूल्स हैं जो अप्लाई होते हैं परसेंटेज को, अ, अंडरस्टैंड करने के लिए। यहाँ पे आपको एक पॉइंट क्लियर कर दूं कि ये जो हमने 8 चैप्टर्स बनाए हैं ये सिर्फ चैप्टर्स नहीं हैं, ये बल्कि algebra की बेसिक से इंटरमीडिएट लेवल तक का नॉलेज है जो एक आम मैथमेटिशियन को तो होना चाहिए ही। एज ए data scientist या artificialintelligence के अंदर अगर आप जा रहे हैं और आपको इन चीज़ों का नहीं पता तो इसका मतलब आपको नंबर्स का नहीं पता, और अगर आपको नंबर्स का नहीं पता इसका मतलब है आपको algebra का नहीं पता, अगर algebra का नहीं पता इसका मतलब है आपको मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग के एल्गोरिथम समझ नहीं आने, अगर आने भी है तो ऊपर ऊपर से समझ आने हैं, मतलब ये फलां एल्गोरिथम है, इसके पीछे क्या चल रहा है भाई मुझे नहीं पता, मैं कौन सा मैथमेटिशियन हूँ। ज़रूरी नहीं है कि आपने इन चीज़ों को बहुत मास्टर करना है, लेकिन जितना मैं बता रहा हूँ उतना ही मास्टर कर लें, that would be more than enough as a data scientist या artificialintelligence, अ, या मशीन लर्निंग इंजीनियर। तो यहाँ पे अगर आप गौर करें, मेरे पास, अ, mystery of variables and expressions, जो मैं आपको परसों चौथ से बताते आ रहा हूँ कि वेरिएबल्स क्या होते हैं, एक्सप्रेशंस क्या होते हैं, वेरिएबल्स के साथ आप कैसे काम करते हैं, वेरिएबल को एक अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में कैसे लिखते हैं, सिंप्लीफाई कैसे करते हैं एक्सप्रेशंस को, फिर इक्वेशंस आ जाएंगे, फिर इनइक्वालिटीज। देन चैप्टर नंबर 6 में मेजरमेंट एंड ज्योमेट्री की फाउंडेशन, लेंथ क्या होता है, मास क्या होता है, वॉल्यूम क्या होता है, टाइम क्या होता है, मैट्रिक एंड इंपीरियल यूनिट्स क्या होते हैं, फिर यूनिट को कन्वर्ट कैसे किया जाता है, which is a big part in time series analysis as well. तो इंट्रोडक्शन टू ज्योमेट्री आएगा। ज्योमेट्री क्यों ज़रूरी है? जब भी आप कंप्यूटर विजन या डिफरेंट किस्म की ऑब्जेक्ट आइडेंटिफिकेशन की बात, बारे में बात करते हैं, you should know about different geometrical terms. फिर आपके पास चैप्टर नंबर 7 आएगा जिसमें डेटा एनालिसिस की बेसिक्स होगी, कैसे आप मीन मीडियन मोड क्या होता है, रेंज क्या होती है, इंटरक्वार्टाइल रेंज क्या होती है, and there are many other things. तो आपको ये पूछा जाएगा। फिर प्रोबेबिलिटी आपको बेसिक यहीं पे बताई जाएगी, एडवांस लेवल पे हम आगे भी पढ़ेंगे स्टैट वाले चैप्टर के अंदर। देन हमारे पास आएगा pre-algebra का प्रॉब्लम सॉल्विंग, हम किस तरीके से pre-algebra की प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हैं, उसके मैंने यहाँ पे 10 स्टेप्स बताए हुए हैं, which we are going to see, uh, when we are working on these things. Then हमारे पास आता है जनाब एग्जाम्पल क्वेश्चंस, और फिर हमारे पास अंडरस्टैंडिंग द बेसिक्स, और ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपको एट द एंड मैंने दिए हुए हैं। अगर आप गौर करें ये हर चैप्टर के सेपरेट क्वेश्चंस यहाँ पे अवेलेबल हैं। सो यहाँ पे अगर आपको algebra की समझ आ जाती है, that means you are good to go for big tasks like machine learning या डीप लर्निंग के टास्क। तो इस वजह से आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि नोटबुक पे ये सारी चीज़ें लिखते जाइएगा। ओके, यहाँ पे understanding the basics of pre algebra, इस एक लेक्चर के छोटे से पोर्शन के अंदर हम understanding the basics of pre, pre algebra जो है वो देखने वाले हैं। उसको भी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपके पास अभी भी नोटबुक नहीं है और आपने ये ब्लॉग को ओपन नहीं किया हो तो प्लीज़ इसे ओपन कर लें, ताकि आपके पास सा-, मेरे साइड बाय साइड आप इन चीज़ों को पढ़ते रहें।